अकोला के बोरगांव मांजू थाना अंतर्गत आने वाले इलाकों से मोबाइल फोन के टावरों में इस्तेमाल किए जाने वाले बीबीयू के चोरी होने के संबंध में दी गई रिपोर्ट के आधार पर बोरगांव मांजू थाना में धारा तीन के तहत मामला दर्ज किया गया था। अकोला जिले में मोबाइल टावर की बीबीयू चोरी करने वाले दो आरोपी गिरफ्तार। अकोला पुलिस की स्थानीय अपराध शाखा की बड़ी कार्रवाई। अकोला के बोरगांव मांजू थाना अंतर्गत आने वाले इलाके से मोबाइल फोन टावरों में इस्तेमाल किए जाने वाले बीबीयू की चोरी होने के संबंध में दी गई रिपोर्ट के आधार पर बोरगांव मांजू थाना में धारा तीन सौ उनहत्तर के तहत मामला दर्ज किया गया था। अकोला पुलिस की एलबीसी के पुलिस निरीक्षक शंकर शेलके ने अपने अधीनस्थ जांच दल के अधिकारी और कर्मचारियों को अपराध का खुलासा करने के निर्देश दिए। ईपीआई कैलाश भगत ने गोपनीय जानकारी के आधार पर संदिग्ध आरोपी अकोला की बड़ी उम्र में रहने वाले हर्षल रामदास मरसकोले उम्र 30 साल तथा बड़ी उम्र में रहने वाले निखिल सुधीर मोहिते उम्र 31 वर्ष को हिरासत में लेकर उक्त अपराध की पूर्व विवेचना करने पर आरोपी द्वारा पुलिस थाना बालापुर एवं पुलिस थाना एमआईडीसी में उक्त अपराध करना स्वीकार किया गया। सिविल लाइन थाना क्षेत्र में मोबाइल टावर को चोरी करने की बात कबूल करने के बाद आरोपी ने बोरगांव मांजू थाना क्षेत्र में जियो कंपनी के मोबाइल टावर के बीबीयू का चोरी करने का खुलासा किया। आरोपियों के पास बरामद बेस बैंड यूनिट बरामद किया गया, जिसकी कीमत दो लाख सैतालीस हजार रुपए बताई गई है। आरोपियों को आगे की जांच के लिए बोरगांव मंजू पुलिस स्टेशन को सौंप दिया गया है। उक्त कार्रवाई पुलिस अधीक्षक अकोला संदीप घुगे, अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक अभय डोंगरे, स्थानीय अपराध शाखा पुलिस निरीक्षक शंकर शेलके के मार्गदर्शन में स्थानीय API Kailash Bhagat, head constable Ravi Khandare, police Naik Abdul Majeed, Mahendra Maliye, Avinash Pachpor, Ejaz Ahmad, Amol Dipke, Sandeep Dabhade तथा चालक प्रशांत कमलाकर के नेतृत्व में की जा रही है। INBCN news के लिए अकोला से असगर खान की रिपोर्ट।